हेलो दोस्तों, आप सभी के कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी के बहुत ही बढ़िया होंगे, बहुत ही ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं झारखंड JSSC CGL का प्रैक्टिस सेट नंबर ग्यारह। इससे पहले दोस्तों हम लोग ऑलरेडी दस सेट को कवर कर चुके हैं। अगर आप मेरा पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप मेरा प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं, सारा वीडियो का प्लेलिस्ट बना दिए हैं। दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ हम लोग आज कवर करने वाले हैं झारखंड सामान्य ज्ञान को। आप सभी को पता होगा कि झारखंड JSSC CGL में टोटल झारखंड सामान्य ज्ञान से 40 प्रश्न पूछा जाता है। अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा वेटेज झारखंड GK का ही रहता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग जल्दी से आज का प्रैक्टिस सेट को शुरुआत करते हैं। देखिए आज का जो पहला प्रश्न है दोस्तों आपके स्क्रीन पे है। प्रश्न क्या है, झारखंड का नवनिर्मित प्रमंडल कौन सा है? यानी आपको बताना है कि झारखंड में कौन सा पर, प्रमंडल नया बना है। तो याद रखना दोस्तों वो नया प्रमंडल है कोल्हान। ऑप्शन नंबर ए वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जो कोल्हान प्रमंडल बना है वह तीन जिला तीन जिला को लेकर बना है। एक सरायकेला खरसावां, दूसरा पूर्वी सिंहभूम, तीसरा पश्चिमी सिंहभूम। ये तीनों जिला को मिलाकर एक नया प्रमंडल बनाया गया है, जिस प्रमंडल का नाम क्या है? कोल्हान प्रमंडल। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, झारखंड की इक्यासी संसदीय विधानसभा में क्रमशः कितनी सीटें अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षित है? अगर बताना है कितनी सीटें अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए आरक्षित है, तो याद रखना है दोस्तों अनुसूचित जातियों के लिए नाइन है और जनजातियों के लिए अट्ठाईस है, यानी ऑप्शन नंबर जो है सी वाला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आते हैं हम लोग अगला प्रश्न पे। अगला है, सरहुल पर्व किस माह में मनाया जाता है? अगर बताना है सरहुल पर्व किस माह में मनाया जाता है, तो याद दोस्तों जो सरहुल पर्व होता है वो चैत माह में शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर जो है इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। चैत माह में शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है। दोस्तों जो सरहुल पर्व होता है ये आदिवासियों का सबसे बड़ा पर्व होता है। नेक्स्ट हम आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला है, निम्न में से किसे झारखंडी वायलिन के नाम से जाना जाता है? अगर बताना है निम्न में से किसे झारखंडी वायलिन के नाम से जाना जाता है, तो यह दोस्तों वह है केंद्री। ऑप्शन नंबर जो इसका पहला राइट आंसर हो जाएगा, केंद्री को झारखंडी वायलिन के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों ये संथालों का प्रिय वाद्य यंत्र है, ये संथालों का प्रिय वाद्य यंत्र है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे, छौ नृत्य का प्रदर्शन सर्वप्रथम विदेश में कब हुआ था? अब बताना है छौ नृत्य का प्रदर्शन सर्वप्रथम विदेश में कब हुआ था, तो आपको डेट याद रखना दोस्तों उन्नीस सौ अड़तीस को। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर है दोस्तों उन्नीस सौ अड़तीस में। और दोस्तों इसका प्रदर्शन सरायकेला के राजकुमार सु, सुदेंदु ने करवाया था। ठीक है, अगला हम लोग आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे। निम्न में से कौन झारखंड का प्राचीनतम वाद्य यंत्र है? झारखंड का प्राचीनतम वाद्य यंत्र है तो दोस्तों मांदर। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, परसनाथ पहाड़ी किस धर्म के अनुयायियों का तीर्थ स्थल है? तो दोस्तों जैन धर्म का। ऑप्शन नंबर पहला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ से एक प्रश्न और पूछता है कि पारसनाथ पहाड़ की ऊंचाई कितना है? ठीक है, पारसनाथ पहाड़ की ऊंचाई कितना है? याद रखना दोस्तों तेरह सौ पैंसठ मीटर है, तेरह सौ पैंसठ मीटर। और अगर पूछेगा फीट में तो चौवालीस सौ अठहत्तर फीट। ठीक है, दोनों याद रखना है आपको। नेक्स्ट अगला प्रश्न है अड़तीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है वो आपको बताना है। ठीक है, पहला है उत्तरी कोयल, जो नदी इधर नदी है एक तरफ उद्गम है, उत्तरी कोयल नदी का उद्गम स्थल रांची पठार है, ये तो बिल्कुल सही है। सकरी नदी का उद्गम स्थल छोटा नागपुर पठार है, ये भी बिल्कुल सही है। अगला है मयूराक्षी नदी परसनाथ पहाड़, दोस्तों ये गलत दिया हुआ है, मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल परसनाथ पहाड़ी नहीं है। ठीक है, मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल दुमका के त्रिकुट पहाड़ है। ठीक है, इसलिए ये वाला गलत हो गया, ये जो है गलत हो गया, क्योंकि दोस्तों मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल दुमका में त्रिकुट पहाड़ी से होता है। और अगला है ब्राह्मणी नदी का उद्गम स्थल दुधवा पहाड़ी सही है। ऑप्शन नंबर जो इसका सी वाला गलत हो जाएगा, ये गलत दिया हुआ है। नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, झारखंड में पाई जाने वाली रेतीली मिट्टी का विस्तार मूलतः है। झारखंड में पाई जाने वाली रेतीली मिट्टी का विस्तार आपको मूलतः बताना है, जिसका मूलतः विस्तार जो दोस्तों वह है हजारीबाग व धनबाद क्षेत्र। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर उसका बी वाला राइट आंसर हो जाएगा, पूर्व हजारीबाग व धनबाद क्षेत्र। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, झारखंड की सबसे ऊंची चोटी सम्मेद शिखर की ऊंचाई कितनी है? अभी हम मैं जस्ट बताया चौवालीस सौ अठहत्तर फीट। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, झारखंड का यह क्षेत्र अत्यंत कठोर ग्रेनाइट से निर्मित है, वो कौन सा क्षेत्र है दोस्तों? तो रखना है हजारीबाग का निचला पठार। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे, और अगला है छोटा नागपुर पठार के सबसे ऊंचे स्थल को क्या कहा जाता है? आपको बताना है दोस्तों, छोटा नागपुर पठार के सबसे ऊंचे स्थल को क्या कहा जाता है? तो यहाँ दोस्तों उसे पाट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हरी पहाड़ी झील झारखंड के किस अभ्यारण्य के बीचों बीच अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों तोपचाची अभ्यारण्य। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, तोपचाची अभ्यारण्य। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगले प्रश्न पे।
अगला है, दामोदर नदी से धनबाद में निम्न में से कौन सी नदी मिलती है? आपको बताना है दामोदर नदी से धनबाद में कौन निम्न में से कौन सी नदी मिलती है? तो नहीं दोस्तों, जमुनिया नदी, जमुनिया नदी ऑप्शन नंबर जो है बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का मुख्यालय है, का मुख्यालय कहाँ है आपको बताना है। तो यहाँ दोस्तों इसका मुख्यालय रांची है, रांची। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और इसका स्थापना दोस्तों 2009 में किया गया था। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, किसान सभा की स्थापना 1930 में निम्न में से किसके द्वारा किया गया था? तो दोस्तों ठेबले उरांव के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, झारखंड में मुख्यमंत्री जन वन योजना कब लागू किया गया था? कब लागू किया गया था? तो दोस्तों 2015 में लागू किया गया था। 2015 ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आप लोग जरूर कमेंट कीजिएगा कि 40 प्रश्न में से कितना प्रश्न का आंसर आप लोग पहले से जानते थे, ठीक है, ये जरूर कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट है, जलवायु परिवर्तन से झारखंड का सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन है? सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्तरी पश्चिम भाग, यानी उत्तर पश्चिम भाग। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य की किस चित्रकला को जीआई टैग दिया, दिया जाएगा? किस चित्रकला को जीआई टैग दिया जाएगा? तो दोस्तों सोहराई, सोहराई को जीआई टैग दिया जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है पहला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पर्यावरण संरक्षण सम्मान से झारखंड में किसे सम्मानित किया गया है? पर्यावरण संरक्षण सम्मान से झारखंड में किसे सम्मानित किया गया है? तो व्यक्ति दोस्तों Saryu Rai. Option number B इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, झारखंड का रजरप्पा परियोजना किस वित्तीय संस्था की सहायता से चलाया जा रहा है? किस वित्तीय सहायता से चलाया जा रहा है? तो दोस्तों वर्ल्ड बैंक की सहायता से। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, झारखंड पत्रकार पेंशन योजना 2019 के तहत झारखंड राज्य में अपनी सेवा देने वाले पत्रकारों का प्रति माह कितनी राशि पेंशन देने की घोषणा की गई है? कितनी राशि पेंशन देने की घोषणा की गई है? कितना है दोस्तों? पचहत्तर सौ नहीं सात हज़ार पाँच सौ। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है अगला प्रश्न, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत लाभार्थी के लिए आवश्यक शर्तें कौन सी सही नहीं है? कौन सी सही नहीं है बताना है, तो हमको इसको एक एक करके पढ़ना होगा, ठीक है। देखिए पहला ऑप्शन दिया हुआ है, सभी स्रोतों से जोड़कर भी आवेदक के परिवार की वार्षिक आय बहत्तर सौ रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला है, लड़की का उम्र अठारह वर्ष या उससे अधिक होनी चाहिए और लड़के की उम्र पच्चीस साल या उससे अधिक होनी चाहिए। लड़कों की उम्र पच्चीस, नहीं ये गलत दिया हुआ है, लड़कों की उम्र इक्कीस होना चाहिए दोस्तों, इक्कीस साल। इन ऑप्शन नंबर बी गलत दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, प्रिमिटिव ट्राइबल्स ग्रुप यानी पीटीजी डाकिया योजना का लाभ वैसे आदमी परिवार को प्रदान किया जाएगा जिसकी साक्षरता दर निम्न है और औसत मासिक आय डेढ़ रुपये से कम, यानी कितने से कम होना चाहिए। तो याद रखना दोस्तों, कम से कम उनका होना चाहिए एक हज़ार रुपया, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, औसत मासिक आय एक हज़ार रुपये से कम होना चाहिए। नेक्स्ट लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, नारायणपुर का किला जिसे नवागढ़ का किला भी कहा जाता है, निम्न में से किस जिले में अवस्थित है? आपको बताना है कौन सा जिला में अवस्थित है। तो दोस्तों ये लातेहार में अवस्थित है, लातेहार। ऑप्शन नंबर जो है बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पालकोट का किला निम्न में से किस जिले में स्थित है? पालकोट का किला निम्न में से कौन सा जिला में अवस्थित है? तो दोस्तों वो जिला है धनबाद जिला। ऑप्शन नंबर जो है धनबाद पहला में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पर लोग आते हैं और अगला प्रश्न है, मुंडा जनजाति अपनी भाषा मुंडारी को क्या कहते हैं? अपनी भाषा मुंडारी को क्या कहते हैं? तो तो होड़ो जगर कहते हैं, होड़ो जगर। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुंडारी लोकगीतों का संग्रह संग्रह पुस्तक बांसुरी बज रही है के संग्रहकर्ता का संग्रहकर्ता व लेखक कौन है? तो यहाँ तो उसका संग्रहकर्ता और लेखक जगदीश जगदीश त्रिनायक है, त्रिनायत। ऑप्शन नंबर पहला, ऑप्शन नंबर पहला इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जगदीश त्रिगुनायत। नेक्स्ट अगला है, मुंडा की सामाजिक व्यवस्था में विधवा या परित्यक्ता से विवाह को क्या कहा जाता है? तेरह तो उसे सगाई कहा जाता है, उसे सगाई कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो इसका सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सगाई। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। संविधान से प्रश्न पूछ रहा है, प्रश्न क्या है? संविधान के किस अनुच्छेद के तहत झारखंड राज्य में विधानसभा की संरचना का प्रावधान किया गया है? कौन सा अनुच्छेद में? तो वो अनुच्छेद है दोस्तों 170। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए सिंचाई परियोजना एवं उससे संबंधित जिलों का सही मिलान कीजिए। एक तरफ दिया हुआ है सिंचाई परियोजना और दूसरे तरफ दिया हुआ है जिलों का नाम, आपको सही मिलान करना है, ठीक है। देखिए सलैया जलाशय परियोजना ये कहाँ है दोस्तों? ये हजारीबाग में। केसो जलाशय परियोजना ये भी हजारीबाग में। पतरातू जलाशय परियोजना ये रामगढ़ में है। अगर रामगढ़ ऑप्शन में नहीं रहता है तो आप इसको रांची से मिलान कर सकते हैं, ठीक है। अगला है सोनवा जलाशय परियोजना, ये सिंहभूम में। देखिए कौन सा ऑप्शन में इस प्रकार दिया हुआ है, दो तीन चार एक, सॉरी दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, ऑप्शन नंबर जो है बी में दिया हुआ है। नेक्स्ट लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न है, निम्न खानों में से किससे लौह अयस्क प्राप्त किया जाता है? किससे लौह अयस्क प्राप्त किया जाता है? तो दोस्तों लौह अयस्क नवामुंडी, चिरैया, जामदा ये सभी जगह से प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, झारखंड में आर्द्र पतझड़ वन का विस्तार निम्न में से किन क्षेत्रों में है? किन क्षेत्रों में आपको बताना है। तो इसमें भी सभी हो जाएगा, सिंहभूम में भी है, दक्षिण रांची में भी है, दक्षिणी लातेहार में भी है, यानी इनमें से सभी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, झारखंड के अभयारण्यों एवं उसकी स्थापना वर्ष को सही मिलान कीजिए। उसका सही मिलान करना है, ठीक है। देखिए ऑप्शन दिया हुआ है केवल एक, केवल तीन, सीम दिया हुआ है वन और तीन दोनों, इसमें दिया है इनमें से सभी सही है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसको मिलान करते हैं, ठीक है। देखिए पलामू अभ्यारण्य पलामू, हजारीबाग अभ्यारण्य हजारीबाग, महुआटांड़ भेड़िया अभ्यारण्य दिया हुआ है, ठीक है, और दलमा अभ्यारण्य पूर्वी सिंहभूम दिया हुआ है। इन चारों अभ्यारण्य का स्थापना 1976 में हुआ था। चारों अभ्यारण्य का स्थापना 1976 में हुआ था। देखिए इसका 1976 दिया हुआ है, इसका 1976 दिया हुआ है, इसका तो नहीं दिया हुआ, यानी ये गलत है और ये भी गलत है, यानी दो और चार गलत है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी वाला, क्योंकि वन और थ्री ही सही है, ठीक है, वन और थ्री सही है, बाकी ये दोनों गलत दिया है। यहाँ भी 1976 ही होगा, ठीक है, यहाँ भी 1976 ही होगा।
नेक्स्ट आते हैं अगला प्रश्न हम लोग। अगला प्रश्न है, झारखंड के कितने ऐसे जिले हैं जो अन्य किसी राज्य को स्पर्श नहीं करते हैं? अन्य किसी राज्य को स्पर्श नहीं करते हैं। तो दो ही ऐसा जिला है दोस्तों जो किसी भी राज्य को टच नहीं करता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, बौद्ध मठ के अवशेष निम्न में से किस स्थल से प्राप्त हुआ है? कौन सा स्थल से प्राप्त हुआ है? तेरह दोस्तों सीतागढ़ पहाड़ से। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अगला प्रश्न, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। निम्न कथनों पर विचार करना है। दिया हुआ है बूढ़ा घाघ जलप्रपात, हुंडरू जलप्रपात, सदनी घाघ जलप्रपात, घघरी जलप्रपात। आगे लिखा हुआ है निम्न में से किसका निर्माण रांची पठार से उद्गम नदियों पर हुआ है? रांची पठार से उद्गम नदियों पर हुआ है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर दोस्तों वो होगा इनमें से सभी, इनमें से सभी, सभी का रांची पठार से उद्गम हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर जो इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नदी दक्षिणवर्ती नदी नहीं है? दक्षिणवर्ती नदी नहीं है, कौन सी नदी नदी है जो दक्षिणवर्ती नदी नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सकरी नदी। सकरी नदी दक्षिणवर्ती नदी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आते हैं अगला प्रश्न पे। मुनीडीह जलप्रपात झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? मुनीडीह जलप्रपात, तो दोस्तों ये जो जलप्रपात है ये आपका धनबाद में है, ठीक है, धनबाद में। और मुनीडीह जलप्रपात का एक दूसरा भी नाम है, वो नाम क्या है दोस्तों? भटिंडा जलप्रपात। कहीं पर लिखा रहेगा भटिंडा, भटिंडा जलप्रपात, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जलप्रपात, भटिंडा जलप्रपात। नेक्स्ट हम आते हैं अगला प्रश्न पे, और ये आखिरी प्रश्न है आज का। आखिरी प्रश्न है दोस्तों, बेत, बेतला पार्क झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। बेतला का विस्तृत रूप क्या है, यानी इसका पूरा नाम क्या है? क्या है दोस्तों इसका जो पूरा नाम है, आप देखें बेतला, जब बेतला लिखेगा कैसा लिखाता है, बी ई टी एल ए, ठीक है, B E T L A लिखाता है बेतला। तो बी का मतलब होता है दोस्तों बिसोन, ई का मतलब होता है एलिफेंट, टी का मतलब होता है टाइगर, एल का मतलब होता है लेओपार्ड और ए का मतलब होता है X X S. Option number D इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों हम उम्मीद करेंगे कि ये प्रैक्टिस सेट आप लोग को बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर ये प्रैक्टिस सेट आप लोग का अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल में पहला बार अगर आए होंगे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।